जी टीवी का मोस्ट पॉपुलर शो कुमकुमभा के आप सभी देखी रहे होंगे दोस्तों जिसमें प्रग्या बनी अभीने तुरी शृती जा और अभी की प्यार भरी लव केमिस्ट्री को दर्शक बहर जादा पसंद कर रही है लेकिन रील लाइफ में अभी के साथ लव केम लेकिन आप सभी इनकी लव स्टोरी के बारे में शायद ही जानते होंगे कि ये दोनों एक दूसरे से कैसे मिले कैसे प्यार हुआ और वो प्यार इतना जादा कैसे बढ़ गया कि ये दोनों एक दूसरे से शादी तक करने का फैसला कर चुके हैं अगर आप ही इन सभी बातों को जाना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहीगा और साथ ही अपनी फेवरिट अभिनेतरी शृती जहा के लिए आप अमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें सीरियल कुम कुम भागय में प्रग्या का किरदान निभाने वाली मशूर अभिनेतरी शृती जहा ने अपने शांदार और दमदार अभिनेतर प्रदर्शन से सीरियल में चार चांद लगाए हैं और साथी दर्शकों से खूब तारिफे भी बटोरी हैं वहीं दूसरी तरफ अभिनेता कुनाल करन कपूर अपने सीरियल ना बोले तों ना मैंने कुछ कहा में मोहन के किरदार में नजर आये थे और इन्हों निशांदार अभिने प्रदर्शन से लाखो दर्शकों का खूब एंटेटेन्मेंट भी किया था वल अगर आप बात करें अभिनेत री शृती जहा और कुनाल करन कपूर की लफ स्टोरी की बारे में तो इन दोनों की पहली मुलकात कॉमन फ्रेंट के जरीए एक इविंट के दोरान हुई थी उसे मुलाकात में अभिनेत आकुनाल कपूर को पहली ही नजर में शृति जहा से सच्चा वाला प्यार हो गया था उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने अभिनेत शृति जहा को शादी के लिए प्रपोस कर दिया लेकिन शृति जहा ने उनका प्रपोजल को एकसप्ट ना करते हुए कहा कि मैं आभी शादी नहीं करना चाहती फिलाल मैं अपने अक्टिंग करियर पर फोकस कर रही हूँ इस तरह से उनके प्रपोजल को इन्होंने रिजेक्ट कर अपने प्रफेशनल लाइफ में बिजी हो गई लेकिन हार ना मानते हुए करन ने अपने सच्चे प्यार का एहसास शृति जहा को दिला ही दिया शादि कीलिए प्रपोज किया और इसके साथ ही इस प्रपोजल को करण क कपूर ने एकसप्ट भी रिया और शादि के लिए हा कर दी अब ये देखना बागी है कि आखरकार कपता कभिनेत रीश रितिछा और अभिनेता कुनाल करन कपूर शादी के पवित्र बंधन में बंधते हैं वल दोस्तों कि आपकी भी लव स्टोरी इन दोनों की ही तरह है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी बात जरूर साचा कर सकते हैं और साथ ही टीवी जगर से जुड़ी ऐसे ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए और उनसे जुड़े रहने के लिए आप हमारे चानल को तरह सबस्क्राइब करें